Hey everyone, welcome back to my channel. मैं हूं अपर्णा। आज हम बनाएंगे chane ka saag और chane ka saag बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी होता है। तो मुझे मार्केट में chane ka saag दिख गया तो मैंने लिया, क्योंकि मुझे बेहद पसंद है chane ka saag और ये खाना भी चाहिए क्योंकि ये सीजनल सब्जियां होती हैं ना, ये ज़रूर खानी चाहिए और हेल्दी भी होती हैं। तो चलिए बनाते हैं। तो यहाँ पे मैंने chane ka saag लिया है, इसे मैंने करीब सात से आठ बार धुल लिया है और chane ka saag कुछ इस तरह से होता है। तो मुलायम वाला मैंने ले लिया है और जो हार्ड वाला था वो मैंने निकाल दिया है। अब हम इसे कट करेंगे। तो आप धोने के बाद इसे एक जाली में रख दीजिए ताकि इसका सारा पानी निकल जाए, फिर हमें इसे कट करना है, क्योंकि पानी के साथ इसे नहीं कट करना है। पानी बिल्कुल भी इसमें नहीं होना चाहिए और इसे हमें बारीक बारीक काट लेना है। पहले के ज़माने में दादी नानी बनाती थी chane ka saag, जो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग बनता था और मैंने तो काफ़ी दिनों बाद ये chane ka saag खाया है। तो चलिए आज बनाते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया है कुकर और कुकर मैंने गैस पे रख दिया है। गैस ऑन करके इसमें डाल दिया है मैंने करीब दो गिलास पानी। तो आज हम कुकर में बनाएंगे। तो पहले दादी नानी पतीले में बनाती थी या फिर आप भगोने में भी बना सकते हैं। तो मैं आज कुकर में ही आपको बना के दिखाती हूँ। तो इसमें मैंने डाल दिया है नमक और अभी मैंने ली है यहाँ पे आधा कप चने की दाल। चने की दाल को धुल लिया है और आप चाहें तो चने की दाल की जगह आप मूंग की दाल भी ले सकते हैं, मूंग की धुली हुई दाल। लेकिन ये जो chane ka saag है ये चने की दाल के साथ ही अच्छा लगता है मुझे। तो मैंने यहाँ पे चने की दाल को ऐड कर दिया है पानी में। अब यहाँ पे हम इसमें दो सीटी आने देंगे। वैसे चने की दाल पकती नहीं है, करीब छः सात सीटी लगानी पड़ती है, लेकिन हमें इसे बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, थोड़ा सा हमें इसे गलाना ही है। देखिए इस तरह से, तो ये थोड़ी सी इस तरह से फूटने लगी है। तो बस दो ही सीटी लगानी है। अगर आपने भीगी हुई चने दाल ली है तो आप इसमें एक ही सीटी लगाएंगे। तो बस यहाँ पे मैंने प्रेशर को निकाल दिया है खुद ही और फिर हम इसमें ऐड करेंगे हमारा chane ka saag. तो क्योंकि दाल पकने में टाइम लगता है, अगर आप दाल खुला पकाएंगे ना किसी भी बर्तन में तो बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा और उतना टाइम तो होता नहीं है इस समय हम लोगों के पास। तो बस यहाँ पे ये वाला काम मैंने आसान कर दिया है कुकर में दाल को पका के। तो बहुत ज़्यादा दाल गलाई नहीं है मैंने। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा मिर्च पाउडर। तो ये टोटल ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद है तो आप यहाँ पे ऐड करें। और अभी हमें यहाँ पे इसमें इस तरह से प्लेट ढक देनी है। तो अभी हमें यहाँ कुकर का लिड नहीं लगाना है बिल्कुल भी। तो प्लेट ढक दी है और साग हमारा धीरे धीरे पक रहा है। हीट को आप लो टू मीडियम रखें और तब तक हम यहाँ पे बनाएंगे एक मसाला। तो यहाँ पे मैंने करीब आठ से दस लहसुन की कलियाँ ली हैं, दो मैंने ली हैं ग्रीन चिली जो काफ़ी तीखी हैं, तो ग्रीन चिली तोड़ के ऐड की हैं, थोड़ा सा अदरक भी लिया है और इसे हम इस तरह से कूट के ऐड करेंगे। तो आप इसको थोड़ा सा ग्राइंड भी कर सकते हैं।
दरदरा, क्योंकि इसे हमें बहुत ही फाइन नहीं करना है, इस तरह से दरदरा ही इसका पेस्ट रखना है। इसका जो टेस्ट है ना, इसमें बहुत ही बढ़िया लगता है। तो अभी हम अपने साग को देखते हैं और यहाँ पे देखिए साग थोड़ा सा पक चुका है। तो अब हम यहाँ पे ऐड करेंगे ये लहसुन, अदरक और मिर्च वाला पेस्ट। तो यहाँ पे मैं आधा ऐड कर रही हूँ, आधा मैंने उसी ओखली में रहने दिया है क्योंकि उसका यूज हम बाद में करेंगे। तो अच्छे से इसको मिला देते हैं। और फ्रेंड्स, आप ये वीडियो कहाँ से देख रहे हैं, अपनी सिटी, कंट्री और अपना नाम मुझे कमेंट में ज़रूर बताएँ ताकि मैं आपको thank you बोल सकूँ। और पिछली वीडियो का thank you जाता है दीपक जोशी भावनगर से हैं, राजस्थान से हैं निर्मला जी और अनिल जी हैं मेरठ से, वैशाली जी हैं कोल्हापुर से। Thank you so much all of you. तो अगर यहाँ पे आपको इसमें पानी थोड़ा कम लग रहा है तो आप यहाँ पे गर्म पानी ऐड कर सकते हैं। तो मैंने भी यहाँ पे करीब आधा कप गर्म पानी ऐड कर दिया है और अब हम यहाँ पे इसको ढक देंगे। तो हमें यहाँ पे इसे ढकने के बाद हीट को लो कर देना है, धीरे धीरे हमारा साग पकेगा। तब तक हम यहाँ पे देखिए करीब तीन चम्मच मैंने लिया है बेसन और ये बेसन जो है ना कच्चा है, तो इसमें मैंने थोड़ा पानी ऐड किया है और इसका मैंने इस तरह से घोल बना लिया है। और अब हम ये बेसन वाला घोल इस साग में ऐड करेंगे, क्योंकि यहाँ पे देखिए ये जो दाल है ना ये भी पक गई है बहुत अच्छे से। और अब हम ये जो बेसन वाला घोल है इसमें ऐड कर देंगे, तो थोड़ा थोड़ा ऐड करें और इसको मिक्स करते जाएं ताकि इसमें लम्स ना पड़े। तो बेसन का पेस्ट ऐड करने से इसमें थिकनेस आती है और बहुत अच्छा ये गाढ़ा बन जाता है। और आप बेसन की जगह गेहूं के आटे का भी ये मिक्सचर इसमें ऐड कर सकते हैं, या फिर आप मक्के के आटे का भी इस तरह से घोल बना के इसमें ऐड कर सकते हैं। तो तब तक हम इसे पकने देते हैं। और चलिए अब बनाते हैं हम pani wali roti. तो यहाँ पे मैंने लिया है बेसन करीब आधा कप और एक कप से थोड़ा कम लिया है मैंने गेहूं का आटा। तो ये इसका मेजरमेंट है और रेशियो आप ध्यान रखें, आधा कप लें बेसन और एक कप से थोड़ा कम गेहूं का आटा होना चाहिए। अच्छे से इसको हम मिक्स करेंगे और यहाँ पे थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हम इसका आटा लगा लेंगे। और आटा जो है ना सेमी सॉफ्ट होना चाहिए, इस तरह से देखिए, बहुत ज़्यादा गीला नहीं होना चाहिए, नहीं बहुत ज़्यादा हार्ड होना चाहिए। तो बस हम इसको अच्छे से इस तरह से गूंथ लेंगे और इसमें हम थोड़ा सा ऑयल लगा देंगे ऊपर से ताकि ये चिकना रहे। और बस थोड़ी देर के लिए हम इसको रेस्ट देंगे करीब पाँच से सात मिनट के लिए। तब तक इधर हम देखते हैं हमारा साग। तो साग को पकते हुए करीब दस मिनट हो गए हैं, क्योंकि जब मैंने इसमें घोल ऐड किया है ना उसके बाद मैंने इसे दस मिनट पकाया है। टोटल मैंने इसे करीब बीस से पच्चीस मिनट पकाया है।
तो जब ये साग धीरे धीरे पकता है ना, तभी ये बहुत ही टेस्टी बनता है और इसकी कंसिस्टेंसी आप देख लीजिए, इस तरह से होनी चाहिए, ना ही बहुत ज़्यादा गाढ़ा, ना ही बहुत ज़्यादा पतला। तो बस यहाँ पे हमारा साग बन चुका है और अब हम लगाएँगे एक तड़का। तो यहाँ पे मैंने सरसों का तेल का तड़का लगाया है। सरसों के तेल में मैंने जीरा ऐड किया है, हींग ऐड की है, साथ ही यहाँ पे करीब एक चम्मच ऐड करेंगे कश्मीरी मिर्च पाउडर, दो सूखी लाल मिर्चें तोड़ के ऐड की हैं। और अब हम ये तड़का डालेंगे अपने साग पे और इसको डालने के बाद तुरंत ही इस पे प्लेट ढक दीजिए ताकि इसका जो फ्लेवर है बाहर ना जाए। तो बस एक मिनट बाद हम इसकी प्लेट ओपन करेंगे तो यहाँ पे देखिए बहुत ही टेस्टी हमारा chane ka saag बना है। देखिए, देख रहे ना, एकदम माउथ वाटरिंग लग रहा है। तो इसे हम रखते हैं साइड में। अब हम बनाएँगे हमारी pani wali roti. तो यहाँ पे आटा अच्छे से हम मैश कर लेंगे दोबारा से और इसकी हम बड़ी बड़ी सी दो लोइयाँ बनाएँगे क्योंकि दो रोटी के लिए मैंने आटा बनाया था ये। एक को ढक के रख देंगे और दूसरा हम इस तरह से अच्छे से इसकी लोई बना लेते हैं चिकना करके और इसमें अब हम लगाएँगे पानी। तो यहाँ पे पानी इस तरह से हथेली में लगा लें, ऊपर से भी थोड़ा सा लगा लें और इसको हम इस तरह से थोड़ा सा बड़ा कर लेंगे। आप देख रहे हैं ना, फिंगर थंब की हेल्प से हम इसे बड़ा करेंगे और फिर हम इसे इस तरह से हाथों से बनाएँगे। ये बहुत ही आसान है क्योंकि पानी की हेल्प से ये इस तरह से बढ़ जाती है हाथों से। और अगर आप बेल के बनाना चाहते हैं तो आप बेल के भी बना सकते हैं, लेकिन पानी से आप बेल नहीं पाएँगे क्योंकि पानी से पट्टे में चिपकेगा आटा। तो इसीलिए हाथों से ही बनाना बहुत ही आसान है। और ये देखिए रोटी हमारी बन गई है, इसको हम गरम तवे पे डाल देंगे और तवा हमारा मीडियम हॉट होना चाहिए। थोड़ी देर बाद हम इसे पलट देंगे और दूसरी रोटी आपको हम आटे के साथ बनाना बताएँगे। सूखा आटा डस्ट करके आप उसे बेल सकते हैं या फिर आप उसे हाथों से ही बना सकते हैं। तो अगर आप pani wali roti नहीं बना पा रहे हैं तो आप इस तरह से आटा डस्ट करके इसको बेल के भी बना सकते हैं। ये रोटी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है, लेकिन जो pani wali roti है ना, वो उसका टेस्ट कुछ अलग ही आता है। तो इस तरह से इसे भी मैंने हाथों से ही बनाया है और ये रोटी मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है, तो मैं अक्सर इसे बनाती हूँ। तो ये बिजली की रोटी होती है और ये अक्सर मैं बनाती हूँ क्योंकि ये रोटी भिंडी या फिर बैंगन या फिर ये इस तरह से साग के साथ बहुत ही अच्छी लगती है। तो दूसरी रोटी मैंने तवे पे डाल दी है और ये वाली हम इस तरह से धीमी आंच पे सेंक लेंगे। तो यहाँ पे इसे धीमी आंच पे ही सेकना है, तभी ये अच्छे से अंदर तक सिकेगी क्योंकि ये थोड़ी सी थिक होती है। तो इस तरह से मैंने इसे देखिए सेक लिया है और इसे आप इस तरह से बनाएं, सच में बहुत ही अमेजिंग लगती है। देखिए बहुत अच्छे से अंदर तक सीख गई है और इसे भी हम पलट देंगे और इसे भी हम सेक लेते हैं। आप चाहें तो आप इसे तवे पे ही सेक सकते हैं घी लगा के, लेकिन जब आप इस तरह से इसे फ्लेम पे सेकते हैं ना तो बहुत ही ज़्यादा ये अच्छी सिकती है, एकदम सौंधी सौंधी खुशबू आती है इसमें। तो इस तरह से इसे भी मैंने कम हीट पे देखिए सेक लिया है। रोटियां हमारी सिक गई हैं। अब चलिए हम प्लेटिंग करते हैं।
तो साग पे लगाएँगे हम डबल तड़का। तो यहाँ पे मैंने करीब आठ से दस कलियाँ लहसुन की गोल्डन होने तक फ्राई कर ली हैं। फिर हमने इसमें ऐड किया है अदरक, लहसुन और मिर्च वाला पेस्ट। तो यहाँ पे कच्चा पक्का रहता है ना पेस्ट, वो अदरक वाला तो ज़्यादा अच्छा रहता है, तो इसलिए मैंने यहाँ पे ऐड किया है। तो बस यहाँ पे अब हम ऐड करेंगे घी और यहाँ पे गर्मा गर्म रोटी पे भी घी लगाएँगे और यहाँ पे मिर्च का अचार है, साथ ही है सैलेड। और इसे कौन नहीं खाना चाहेगा इस सर्दी में, तो आप इसे बनाएँ और इंजॉय करें और इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो मैं इसे टेस्ट करके बताती हूँ कि ये जो साग है कैसा बना है, क्योंकि मुझसे तो वेट नहीं हो रहा है, क्योंकि मुझे ये बहुत ही ज़्यादा पसंद है और ये प्लेट मैं ही खाने वाली हूँ। तो बनाएं, इंजॉय करें, इस वीडियो को लाइक करें। सच में बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग बना है। नमक अगर थोड़ा कम लग रहा है तो आप डाल सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। तो चलिए इसे खाते हैं और आप भी बनाएं इसे इस सर्दी। चने का साग इस समय मार्केट में बहुत ही ज़्यादा आता है, तो आप ज़रूर बनाएं और मुझे कमेंट में बताएं कि आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी और ज़रूर ट्राई करें। और अगर ये वीडियो फेसबुक पे देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को लाइक करें, फॉलो करें। Thanks for watching.